ये teachmint पे ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं। लखनऊ के बेस्ट रिजल्ट्स लाने वाले गुप्ता सर अब आगरा, कानपुर, बनारस, बरेली सब शहरों के स्टूडेंट्स के चहेते हो गए हैं। चौबे सर को ऑनलाइन के झमेले समझ नहीं आ रहे थे। फिर teachmint पे इन्होंने test grading, notes, attendance fees सब ऑटोमेट कर दिया। अब ये सिर्फ पढ़ाते हैं, बाकी सब teachmint कर लेता है। और ये मैं हूं, अभी अभी शुरू किया है, पर teachmint के साथ बड़े सपने देखना भी आसान सा लगता है। चाहे जैसी भी जरूरत हो, teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के आपके अपने YouTube channel prakash edutech में। गाइस AKTU या फिर यूपीटीयू, देखिए सभी छात्रों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट सामने निकल कर आई है। इस वीडियो में मैं पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे बात करूंगा जो कि बेहद इंपॉर्टेंट हैं और ये बताना आपको बेहद ज़रूरी भी है। गाइस मैं आप सभी को बता दूं कि क्या सच में AKTU के सभी छात्रों को मिलेगा प्रमोशन और साथ ही जून की इस डेट को आएगा आप सभी का रिजल्ट। जी हाँ, तो गाइज ऑफिशियली तौर पे इसको मान के चलिए कि जून के किस दिन रिजल्ट आने का चांस है, एग्जैक्ट डेट मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही ये वीडियो सभी छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो यार वीडियो में अंत तक बने रहना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ यार बिना सोचे समझे बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम जब कोई भी यूपी स्कॉलरशिप या फिर AKTU का वीडियो डालूंगा आपको बेहद आसानी से मालूम चल जाएगा। इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, जो भी सवाल है वो पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक को ऑलरेडी मेंशन कर दिया है। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस इससे पहले मैं आपको बताऊं कि भाई रिजल्ट कब आएगा, प्रमोशन को लेकर क्या कुछ अपडेट है। एक जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने निकल कर आ रही है वो ये है कि भाई प्रोफेसर विनय कुमार पाठक जो कि वाइस चांसलर हैं AKTU के, जी हाँ गाइज, इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे ऑफिशियल उनका ट्विटर हैंडल अकाउंट मैंने ओपन कर दिया। वहाँ पे आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में गाइज मैं चीज़ों को हाईलाइट कर देता हूँ कि उत्तर प्रदेश में बेसिक को छोड़कर सभी शिक्षण संस्थाएं, आ, मतलब आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ऑनलाइन क्लासेस जो हैं वो 20 मई 2021 से शुरू होंगी। और इसको लेकर अमर, अमर उजाला और कई सारे न्यूज़पेपर में सुबह ही आर्टिकल छपा हुआ था। तो मैंने वीडियो उस वक्त बनाने का सोचा, लेकिन फिर मैं कहा कि नहीं, दो चार और अपडेट इंपॉर्टेंट जो मिल जाएं उसके साथ ही, क्योंकि आप लोग का जो प्यार है, जो सपोर्ट है prakash edutech की तरफ, वो आ, उसके लिए मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। बस यही सपोर्ट, यही प्यार बरकरार रखिए, बाकी का मैं कभी भी आपके ट्रस्ट को नहीं तोड़ूंगा और ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन दूंगा जो बेहद इंपॉर्टेंट, लाजमी और ऑफिशियल ऑफिशियली तौर पे ओरिएंटेड होंगी। तो चलिए गाइज यहाँ से मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि इनका कहना है कि भाई 20 मई के बाद से जो भी मतलब सरकार ने आदेश दिया है कि ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, तो यहाँ पे AKTU भी वही काम करने वाला है। जी हाँ गाइज, AKTU की जो भी ऑनलाइन क्लासेस फिलहाल स्थगित कर दी गई थी, बंद कर दी गई थी, वो 20 मई के बाद चालू होंगी। क्या ये संदेश है कि भाई एग्ज़ाम होगा, उसको भी बताऊंगा, लेकिन और रिजल्ट आएगा उसको भी बता। चलिए अब इसी इसी के साथ बात कर लेते हैं कि देखो भाई, अब एग्ज़ाम हो न हो, प्रमोशन मिले न मिले, लेकिन आपके पढ़ाई के साथ अपने आपके कोर्स और कैरियर के साथ कोई खिलवाड़ तो नहीं कर सकता। अगर चीज़ें सुधर रही हैं, स्थितियाँ सुधरी हल्का सा, तो भाई ऑनलाइन क्लासेस को भी सुचारू रूप से चलाया जा रहा है जैसे कि पहले चल रहा था। तो भाई इसका ये मतलब है, वो अच्छी बात है यार, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन क्लासेस चलनी चाहिए। आप इतना ज़्यादा महंगा फीस दे रहे हैं और आप अगर थियरी प्रैक्टिकल तो ऑलरेडी नहीं सीख पा रहे हैं, थियरेटिकल मैटर भी अगर आप नहीं सीख पाएंगे तो प्रॉब्लम आपको ही है, नुकसान आपका ही है मेरे भाई। तो यहाँ पे ये चीज़ें अच्छी हैं, बीस के बाद ऑनलाइन क्लासेस चालू होंगी, आप सभी वहाँ से अपना ऑनलाइन क्लास अटेंड कीजिए। लेकिन अब बात कर लेते हैं जिसके लिए आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वो ये है कि भाई क्या सच में प्रमोशन मिलेगा। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि यूपी में उसको इस वीडियो का जो लिंक है वो आई बटन में आपको दिख रहा होगा। यूपी में एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूं कि भाई तीन सदस्यीय कमेटी बैठाई गई है जो कि पाँच से छः दिनों के अंदर रिपोर्ट शासन को भेज देगी कि एग्ज़ाम कराना है या फिर प्रमोट लेना है। देखिए अभी मैं चांस बताऊं तो फोर्टी परसेंट एग्जाम होने का चांस है और सिक्सटी परसेंट प्रमोट होने का चांस है। यही रियल एग्जैक्ट चांसेस हैं क्योंकि मैं इस फील्ड में रेगुलर काफ़ी दिनों से एक्टिव हूँ, तो ये मेरा एक्सपीरियंस भी है गाइज। और एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि भाई जो आपका एग्ज़ाम है अगर होगा भी तो वो जुलाई के लास्ट में या फिर अगस्त में होगा, और प्रमोशन भी मिलेगा तो भी जुलाई के लास्ट में या फिर अगस्त में प्रमोशन मिलेगा। आप लोगों का मैं पिछले दो वीडियोज़ में ऑलरेडी बहुत सारा कमेंट आ रहा है कि सब प्रमोट चाहिए, प्रमोशन होना चाहिए। मात्र मतलब मैं बता दूं सौ कमेंट्स में तीन चार कमेंट्स आ रहे हैं एग्जाम को लेकर। इस वीडियो में आप क्या चाहते हैं कि अब स्थितियां इस हिसाब से हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी खुलने को बेताब हैं, तो आप प्रमोशन चाहते हैं फिर एग्जाम चाहते हैं, उस हिसाब से आपका भाई आपको सपोर्ट करेगा गाइज। और इसीलिए कहता हूँ ना कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो, क्योंकि यार कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट होगा आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चल जाएगा और आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए एक दो आर्टिकल्स और भी दिखा देता हूँ कि भाई बेसिक को छोड़कर बीस से होंगी ऑनलाइन क्लास, योगी जी का आदेश है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का आदेश है। और उसके साथ ये आज के सभी न्यूज़पेपर का फ्रंट आर्टिकल था। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं इन चीज़ों को पढ़ के सुना देता हूँ गाइस की कैबिनेट बैठक में बेसिक शिक्षा शिक्षकों को छोड़कर, मतलब बेसिक शिक्षा जो है उसको छोड़कर बाकी सभी स्तर की शिक्षण संस्थाओं को 20 मई से ऑनलाइन क्लासेस का संचालन शुरू करने का फैसला हुआ है। अब विभाग इस संबंध में आदेश जारी करेगी। जी हाँ गाइज, विभाग जल्द ही बड़ी घोषणा कर सकती है एग्जाम और फिर ऑनलाइन क्लासेस को लेकर। बहरहाल अभी भी प्रमोशन के जो चांसेस हैं वो बरकरार हैं, क्योंकि यार स्थितियां अभी भी सामान्य नहीं हैं। आपको क्या लगता है कि इस केस कम हो जाएंगे उस हिसाब, उसके बाद फिर क्या सब कुछ जनजीवन एक बार फिर से उसी सिरे से स्टार्ट हो जाएगा जिस सिरे से था? बिल्कुल नहीं। जो बचाव है, जो भी सुरक्षा है, वो उतना ही मद्देनज़र ध्यान में रखा जाएगा जितना कि आपके जान के लिए ये अहमियत है इन चीज़ों का। तो एग्ज़ाम होगा भी नहीं और गाइज होगा भी तो अगस्त में होगा। एक चीज़ को क्लियर कर दूं, आप लोग पढ़ाई लिखाई करते रहिए। यहाँ से मैंने इन चीज़ों को दिखा दिया। अब बात कर लेते हैं मेरे भाई कि रिजल्ट कब आ जाएगा। रिजल्ट आपको जानकारी के लिए बता दूं कि सुनने में आ रहा है दस तारीख से पंद्रह तारीख के बीच में, जून दस से पंद्रह जून के बीच में फाइनल ईयर थर्ड ईयर का रिजल्ट आ जाएगा। वही एक दो दिन बाद फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का भी रिजल्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कापियाँ लाइटली चेक हुई हैं, अच्छे खासे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। आप लोग कुछ लोग कंफ्यूज थे कि भाई जो प्रमोशन मिलने वाला है वो इवन सेमेस्टर में मिलेगा या फिर ऑड में। मेरे भाई ऑड में आपने कापियाँ दी हैं लिख के, तो आपकी कॉपियाँ चेकिंग होंगी, जनरल मार्किंग होगा, वहाँ पर प्रमोट नहीं किया जाएगा। अगर प्रमोट किया जाएगा तो आपको इवन सेमेस्टर में किया जाएगा, जिस सेमेस्टर के आप इच्छुक हैं इस वक्त करंट में पढ़ रहे हैं। तो गाइज यार इन सारी चीज़ों को बताना बेहद ज़रूरी था, तो सोचा कि उन्हें वीडियो के माध्यम से आप सभी को इस चीज़ की अपडेट दे दूं। और इस चीज़ को मैंने बताया भी। देखिए कई सारे कमेंट्स आए हैं कि सब में सब प्रमोशन चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। और जिन छात्रों आप लोग का एक सवाल था कि भाई बैक का रिजल्ट कब आएगा, तो मेरे भाई चलो उस चीज़ को भी बता देता हूँ कि बैक का रिजल्ट कब आने वाला है। कि जो भी छात्र बैक रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए एक अपडेट है कि भाई जून के पहले सप्ताह में चांस है बैक रिजल्ट आने का, या फिर अदरवाइज़ बीस तारीख के बाद ही आएंगे। अभी फ़िलहाल कोई चांस नहीं है, तो बाइक वाले भी ज़्यादा परेशान ना हो। बस आप लोग अपने भाई पर ट्रस्ट कीजिए। जो भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ उसको प्लीज़ यार एक बार ज़रूर देख लिया कीजिए। इस वक्त मैं यूनिवर्सिटी अपडेट जो रेगुलर दे रहा हूँ दिन में एक दो वीडियोस के माध्यम से, उसको भी ज़रूर देख लिया करूँ, क्योंकि उसमें भी मैं कई सारी यूनिवर्सिटीज़ की बात करता हूँ, तो वो भी AKTU के छात्रों के हित में ही है। और बहरहाल अभी तो प्रमोशन के चांसेस बरकरार हैं। तो गाइज़ यार इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। और आपका बड़ा भाई होने के नाते एक चीज़ और मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि आपको अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखनी है। जी हाँ गाइज़, पढ़ाई आप कंटिन्यू रखिए, एग्जाम हो या फिर प्रमोशन हो, आपको किसी भी मतलब हाल में पढ़ाई को मतलब नहीं छोड़ना है। और प्रमोशन मिल जाता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज एग्जाम हो तो आपको कहीं ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो तो नोट्स मेंटेन कीजिए। वीडियो में इतना ही। तो अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सोचो समझो मत, तो बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दो यार। डिस्क्रिप्शन में मैंने इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दे दिया है, सभी लोग आओ वहाँ से फॉलो कर लो और जो भी अपना प्यार सपोर्ट है उसको दिखाओ। और यार जो क्वेश्चन चाहो पूछ सकते हो। तो गाइस जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।